जल्द ही गाओं में दो लाख लोगों को सौ सो गज के प्लॉट किये जाएंगे वित्रित 14 शहरों में करीब 170 करोड रुपे के विकास कारें का जल्द होगा शुभारम परिवहन मंत्री अनिलविज ने कहा रोडवेज बेडे में जल्द शामिद होंगी 500 ओडनरी और 150 एसी बसें सभी बस चालकों वो परिचालकों के स्वास्त की विशेश शिविर लगा कर होगी जाँच आज देश भर में मनाया जा रहा है राश्ट्रिय विधिक सेवा दिवस प्रदेश भर में लोग अदालतों का आयोजन कर लोगों की समस्याओं का त्वरित किया गया निप्टान और गोपाश्टमी के अफसर पर मुख्य मंतरी नायप सिंग सैनी ने लोगों को दीशो बकामनाए श्रधालू ने गायों की पूजा की कैबिनेट मंतरी विपल गोयल ने करनाल में गौच चिकित्सा केंदर का किया उदगाटन नमस्कार मैं चंदन शर्मा अब समाचार विस्तार से मुख्य मंतरी नायप सिंग सैनी ने कहा कि जल्द ही गाउं के अंदर दो लाख लोगों को सौ सौ गज के प्लॉट वित्रित किये जाएंगे साथ ही प्रधान मंतरी आवास योजना के तहत इन लावार्थियों को मकान बनाने हे तू वित्य सहयता भी उपलब्द करवाई जाएगी वेचंडिगर में हाउसिंग फॉर आल विभाग की समीक्षा बैठक की अध्यक्षता कर रहे थे इस दोरान विकास एवं पंचायत मंतरी कृष्णलाल पंवार और शहरी स्थानिय निकाई मंतरी विपुल गोयल भी उपस्तित रहे बैठक में निर्णे लिया गया कि मुखे मंतरी शहरी आवास योजना के तहत लेट लेने हे तू पंजिक्रित आवेदकों को पहले चरण में आठ जिलों में निजी डेवलपर्स द्वारा EWS श्रेणी के लिए बनाए गए 6618 फ्लैट्स का आवंटन भी शिग्र किया जाएगा मुखे मंतरी ने कहा कि मुखे मंतरी शहरी आवास योजना के अंतरगत 14 शहरों में जिन लाबार्थियों को प्लॉट आवंटित किये गए थे उन्हें प्रद्धान मंतरी आवास योजना से जोड़कर मकान बनाने हेतू धाई लाग रुपे की वित्य साहता भी उपलब्ध करवाई जाएगी इतना ही नहीं इन 14 शहरों में लगबग 170 करोड रुपे की लागत से इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलब्मेंट कारियों का शुभारम जल्द ही किया जाएगा हर्याना शहरी विकास प्रादिकरन द्वारा इस कारिय के लिए अनुमान तयार किये जा चुके है बैठक में जानकरे दी गई कि जगादरी के सेक्टर 23 में मुख्यमंतरी शहरी आवास योजना के 2000 लाबारतियों को मकान निर्मान शुरू कराने हे टू प्लाट का कबजा दिया जाएगा हर्याना शहरी विकास प्रादिकरन द्वारा यहां सभी बहुत 100 विधाएं उपलब्ध करवा दी गई है मुख्यमंतरी नायव सिंग सेनी ने आज हरी द्वार के बाबा मोहंदास आश्रम पहुंचे और 105 में बहुदोत्सव में शिरकत की इस दोरान उन्होंने बाबा मोहंदास की पूजा अर्चना भी की बाद में मुख्यमंतरी ने कहा कि मुझे आज यहां आने का सभाग्य प्राप्त हुआ है मैं सभी को स्वामी मोहंदास जी महराज के जन मुटसव की बधाई देता हूँ उन्होंने उत्राखंड के लोगों को राजजे के स्थापना दिवस की शुभकामनाई देते हुए कहा कि उत्राखंड में भी डबल इंजन की सरकार तेज गती से विकास कर रही है सीम ने कहा कि आज लोगों को अपने देश की एकताव अखंड़ता के लिए सजग होने की जरूरत है आज मुझे यहां आशरम दे आने का सुभा क्या मिला है मैं सभी को स्वामी मोहराज के जन मुटसव की बहुत बधाई और सुकामनाई देता हूँ कि उत्राखंड के विकास को लेकर के मुटसकार आधनिया मुझी जी के ने अतरह कर रही है क्यांकि डविल इंजन की सरकार जो तक नावेक्ति तक एक योजनावाद तरीके से उनके घर तक योजनाओं का लाब महुंचाने का काम कर रही है वो परसंसनिय कारिया पुश्कर सिंग धामी जी कर रहे हैं मैं पुश्कर सिंग धामी को उत्राखंड के विकास को तेज गती से आगे बढ़ाने के लिए बहुत बहुत बढ़ाई भी देता हूं शुकामनाइब देता हूं परिवहन मंत्री अनिल विज ने आज अंबाला में पत्रकारों से बातचीत में कहा कि हर्याना रोडवेज के बेडे में जल्द 500 साधारन बसें वर 1500 एसी बसें शामिल हूंगी साथ ही उन्होंने कहा कि रोडवेज के सभी चालकों वपरी चालकों के स्वास्त की विशेश शिवर लगा कर जाच की जाएगी इस समद्ध में अधिकारियों को निर्देश दे दिये गए हैं उन्होंने कॉंग्रेस पर निशाना साधते हुए जारखंड वह महराष्ट्र के चुनाव को लेकर कहा कि हर्याना की तरह वहां भी भाजपा की सरकार बनेगी भाजपा एक संगठ नात्मक पाटी है जबकि कॉंग्रेस में बिखराव है और हर्याना में जनता ने मूँ बंध कर दिया खड़के साब का भी, राहू घंदी का भी, सोने घंदी का भी, बुबिंदर सिंग हुड़ा का भी, सभी का मुपंद कर दिया है रहना की चंता नहीं आज देश भर में राश्रे विधिक सेवा दिवस मनाया जा रहा है लोगों में कानूनी जागरुकता लाने और सभी नागरी को विशेश कर हाश्ये पर रह रहुए समुदाय के लोगों के लिए नियाय तक पहुंच सुनिश्चित करने के लिए ये दिन मनाए जाता है एक समान समाज के निर्मान के लिए कई परियोजनाओं और गतीविधियों के माध्यम से विवादों के समाधान के लिए तंत्र को बढ़ावा देने तथा लोगों को उनके कानूनी अधिकारों के बारे में शिक्षित करने के लिए ये दिन मनाया जाता है वंचित और हाशिये पर रहरे लोगों को कानूनी साहता प्रदान करने के उदेश्य से 8 नवंबर 1995 को विधिक सेवा प्राधिकार अधिनियम बनाया गया था इस यतेहासिक कानून के परिणाम सरूप उसी वर्ष 5 दिसंबर को राश्टिय विधिक सेवा प्राधिकरन की स्थापना की गई तब से राश्टिय विधिक सेवा दिवस हर वर्ष मनाया जाता है पंचकुला के नियाले परिसर में आज विशेष लोग अदालत का आयोजन किया गया जिसके लिए दो बैंचों का गठन किया गया पहली बेंच की अध्यक्षता अतिरिक्त जिला नैधीश पी के लाल ने जबकि दूसरी बेंच की अध्यक्षता नैक मजिस्ट्रेट जोती संधूने की इसके अलावा SDJM उपेंदर सिंग की अध्यक्षता में कालका में सव डिवीजन कोर्ट में तीसरी बेंच का गठन किया गया मुखि नयाएक मिजिस्ट्रेट अजे कुमार गंगस ने बताया कि राश्ट्रिय विधिक सेवा दिवस के अफसर पर पचास पुराने मामलों के लिए एक विशेश लोग अदालत के आयोजिन किया गया है ये विशेश लोग अदालत कारेकरम हर्याना राजजविधिक सेवा प्राधिकरिन के निर्देशा नुसार आयोजित किया गया इसका उदेश सुलब और कुशल नियाए के प्रति प्रति बद्धदा को मजबूत करते हुए लंबित मामलों के समाधान में तेजी लाना था ये विशेश लोग अदालत पुराने मामलों की पेंडेंसी को कम करने और समय पर नियाए देने के प्रयासों का हिस्सा थी उन्होंने बताया कि कुल पचास मामले लिए गए और दस मामलों का निप्टारा किया गया और इसके तहट जो 50 oldest cases है हर जिले के उन cases में कोशिश की जारी है कि हम उन cases को समस्वते के माध्यम से उनको डिसाइड करें जो लोगों को जो 50 oldest cases में जितनी भी पार्टी जितनी भी लिटिगेंट है उनको सिवत नियाई नियुक्त दस साल पुराने भी हैं 15 साल भी पुराने भी हैं 50 oldest cases का मतलब है 50 सबसे पुराने मुकदमे जो पंचकुला की अदालतों में पैंडिंग है और जिन में समझोता हो स विशेश लोग अदालत के लाभारती बलजिंदर सिंग ने बताया कि लोग अदालत में पैसों की बचत होती है और मामले का निप्टान अच्छे से दोनों पार्टियों के मध्यस्त होता है मामला समाप्त होने पर आज लगबग 12 साल बाद सुकून मिला है वहीं एड़ोके किये हैं वह एक तो खर्चे से बच जाता है आदमी और यह हमारा बहुत पुराना केश सब्राथा दस पारा साल से इसमें हमारा अपसा उट हो गया है वह मतलब यह समझो कि हमें बहुत ही अच्छा स्कून मिला है ताकि हम अच्छी जिन्दकी जी सकें ताकि तो हम भी हम सब को भी अपील करेंगे कि लोग अदालत में आके अपने फैंसले कराओ एक तो आदमी को फैनेंसली बहुत हल्प होती है जितने ज्यादा पुराने मतल मैटर है केश लंबितवाद हैं उनको यहां मतलब मेडियेशन में लेके आके दोनों पार्टियों को बैठके में केवली स हो जाता है तो डीले से जो हमारे पंस्कूले में है अपने जजस साब है या वोर वी जो मेंबर्स हैं बहुत ही बढ़िया काम कर रहे हैं अंबाला जिला विदिक सेवा प्रादिकरन की तरफ से विदिक सेवाएं दिवस के उपलक्ष में विशेश लोक अदालत का आयोजन किया गया ये लोक अदालत जिला एवं सत्र नयाधीश तथा जिला विधिक सेवा प्रादिकरण की अध्यक्षा कंचन माही की अध्यक्षता में लगाई गई इस विशेश लोक अदालत में 50 अतिरिक्त पुराने लंबित केस रखे गए जिलाव विदिक सेवा प्राधिकरन के सचेव एवं CJM प्रवीन ने विशेश लोग अदालत को लेकर सिविल जज जूनियर डिविजन शीव देव शर्मा का स्पेशल बेंच बनाया गया था इस बेंच के पास 57 रिक्त पुराने लंबित केस रखे गए उधर यम्नानगर वर्ज अगादरी में जिलाव एवं 17 नियाधीश आरसी डिमरी की देखरेक में विशेश लोग अदालत कायोजन किया गया सिविल जज वसुंद्रा राव वर सिविल जज सिधांत ने सब डिवीजन विलासपूर के मामलों का निप्टान किया सीजेम कीर्थी वशिष्ट ने बताया कि लोग अदालतें शीग्र सरल वर संतोष जनक नयाय का सबसे बेहतर माध्यम है और इससे ना केवल केसों में शामिल दोनों पक्षों का समय बलकि धन की बचत भी होती है गोपाश्मी का परव आज प्रदेश भर में धूमदाम से मनाया गया इस अफसर पर बड़ी संख्या में शरधालूं दोरागायों की पूजा अरचना कर उन्हें चारा खिलाया गया मुख्यमत्री नायप सिंग सेनी ने इस अफसर पर अपने संदेश में कहा कि सनातन संस्कृती की समवाही का समस्थ देवी देवताओं को धारन करने वाली पूज गव माता के पावन अराधना एवम परव कोपाश्मी की आप सब को हर दिक्षूप कामना है वहीं कैथल की गोशाला में शरधालूं ने हवन यग्यक करके गाय माता की पूजा की गोव माता की सेवा पर मात्मा की सेवा के समान है गाय के दूद में बहुत सारे पूजां पाये जाते हैं जो व्यक्ति को अनेक बिमारियों से लड़ने में मदतकार साबट होते हैं जादा होता हो ब्लोड पेर्शन वो भी कम हो जाता है तो इसले गोवातागी हमें पूजा करनी चाहिए यही उदार करती है यही हमें आगे पार लेके जाती है जिरी क्रिशन जी के अपना द्वापर के समय से है जब भवान इंदर देव ने लगा तार गोखलवासियों के उपर अपनी बारिश का कहर धाया तो वो बारिश का साथ दिन तक चली और आठोंए दिन भवान श्री क्रिशन जी ने गोवर्दन परवत अपनी उली पर उठाया उदर प्रदेश के राजस्व एवंस्थानिय निकाय मंत्री विपल गोएल ने करनाल सिथ श्री कृष्ण गोशाला पहुंचे और गायों की पूजा कर उन्हें चारा खिलाया इस मौके पर उन्होंने गोशाला में गोच अकित्सा केंद्र का भी उद्गाटन किया पत्रकाव से बाचीत में उन्होंने कहा कि गोपश्मी का पर्व सनातन धर्व में बहुत महत्व है ये पर्व हमें बताता है कि हमें किस प्रकार गायों की सेवा करनी चाहिए और हमारे जीवन में गायों का क्या महत्व है उनने का कि प्रदेश को बे सहरा गोवांश से मुक्त करने के लिए अभ्यान चलाया जा रहा है पिछले 15 दिनों से प्रदेश में बे सहरा नंदी और गायों को गोशालाओं में भिजवाने का कार्या चल रहा है जो लोग गायों का दूद निकाल कर रोड़ पर छोड़ देते हैं उन पर सक्त कारवाई की जाएगी सबी इस नात्मियों को आज जो गोपाश्मी के पर्व की बहुत बहुत शुब कामना ही दूँगा जो गोपाश्मी का पर्व यह बताता है याद दिलाता है हर साल कि किस तरीके से हमें गोवों की सेवा करने जीवन में और हमारे धर्म में गोवों का क्या महत्व है परियास शुरू हो गया है, पिस्ते 15 दिनों से जो सड़कों पर नंदी और जो गव माता जो विचार रही थी, उनके लिए एक सक्त तरीके से, कि जितने भी गव माता हैं, रोड पर हैं, उनको गव शाला के अंदर ले जाकर, जो प्राइवेट रख्तियों की है, क्योंकि बह गव शाला के अंदर बंद मिलेगी, और 51 सो रुपे और 11 जार के चलान के बाद गव हैं, जो है न, वो सरकार की संपत्ती हो जाएंगी. मुखे मंतरी नायब सिंग सेनी ने कल दिली में भाजपा के वरिष्ठ नेता लाल कृष्ण आडवानी से मुलाकात की, और उन्हें जनम दिन की शुभकाम नाएं दी. मुखे मंतरी ने कहा कि देश के पूर्व उप प्रधान मंतरी भारत रतन लाल कृष्ण आडवानी ने विकास में एहम भूमी का निभाई है, और वे भाजपा परिवार के पुरोधा हैं. वे राजनीती में अपने समर्पन वे सिधानतों से करोड़ों कारेकरताओं के आदर्श हैं. ईश्वर से प्रातना है कि वे दीरधायू हों, स्वास्त रहें और सदैव हमारा मार्ग दर्शन करते रहें. मुख्य मंतरी नायप सिंग सेयनी ने कल ट्रेन के जरिये चंडिगर से दिल्ली पहुंचे. ट्रेन में यात्रा के दुरान उन्होंने कई जरूरी कारियों की समीक्षा की. दिल्ली पहुंचने के बाद मुख्यमंतरी ने प्रैसवारता के दुरान पत्रकारों द्वारा पूछे गए सवालों के जवाब में कहा कि कॉंग्रेस के पास जूट के सिवाए कुछ नहीं है और अब देश के लोग इस जूट को समझ चुके हैं कॉंग्रेस का जूट ना तो हर्याना में चला और अब जार्खंड वह महराष्ट्र में भी नहीं चलेगा उन्होंने आरोप लगाया कि जम्मो कश्मीर की विधान सबा में धारा 370 के प्रस्ताव को कॉंग्रेस ने जो समर्थन दिया वो दुर्भाग्यपूंड है अब जूट को देश के लोग समझ चुके हैं और जूट को नकार रहे हैं इनका जूट कुछ दिन चला था हिमाचल में जूट चल गया था करनाटक में चल गया था ते लंगाना में जूट चल गया था अब इनका जूट चलने वाला नहीं है ना हरियाना में चला है ना जारखंड में चलेगा और ना ही महराष्टर में चलेगा अब इनके जूट का नकाब उतर चुका है यह दुर्भाक्यपूर्ण है मैं यह कहूंगा कि कॉंग्रस ने जिस परकार का अपना रुख जम्मू कस्मीर के अंदर नेशन कॉंफरेंस पार्टी के साथ मिल करके उन्होंने अपने एजन्डे को जो जम्मू कस्मीर के असेम्बली के अंदर समर्थन दिया है वो दुर्भाग्यपूर्ण है जिस परकार से उन्होंने वहां की एसेम्बिली के अंदर 11.370 और 35 एकी दबारार रिवर्ट आए उसके समर्थन करने का काम कॉंग्रेस पार्टी ने किया है दुर्भाग्यापूर्ण और बताने का काम का दिल्ली के पुरूब मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर निशाना साजते हुए सीम सैनी ने कहा कि आप अपार्टी ने पिछले 10 वर्षों में यमुना की सफाई के लिए कोई काम नहीं किया खुद शीश महल में रहते हैं और दिल्ली के लोगों को प्रदूशन में खड़ा करते हैं बड़े-बड़े सजवाग दखाते हैं प्रलतू वो लोगों के लिए हैं अपने लिए तो सीश महल है अपने लिए सीश महल खड़ा करते हैं लोगों को पलूशन के अंदर खड़ा करते हैं उन्होंने कहा कि कुरुक्षेत्र में 5 दिसंबर से 11 दिसंबर तक होने वाले भव्वे समारों की तैयारियां जोरों पर हैं फरीदाबाद की मानव रचना अंतराश्य विश्व विद्याले में विश्व यूनिवर्सिटी चैंपियन्शिप शूटिंग के उद्गाटन समारों का आयोजन किया गया जिसमें खेल मंतरी गौरव गौतम ने बतौर मुख्य अतिथी शिरकत की वहीं खेल मतराले के सचिव सुजाता चतौरवेदी ने बतौर गैस्ट आफ ऑनर की शिरकत की इस प्रत्योगिता के मुकाबले 9-13 नमबर तक तुगला वाकाबाद स्थित करणी सिंग शूटिंग रेंज में होंगी उद्गाटन समारो में 23 देशों के करीब 240 खेडारी अपने देश का जंटा लेकर मास्ट पास्ट किया साथ इस अफसर पर विशोई द्याले के चात्रों ने विभिन राज्यों के सांस्क्रितिक कारिकरम भी प्रस्तूत किये इस मौके पर गौर्व गौतम ने कहा कि हमारे लिए गर्व की बात है कि इस प्रतियोगिता का भारत में आयोजन हो रहा है उन्होंने कहा कि हर्याना ने खेलों में पूरी दुनिया में एक अलग पहचान बनाई है आज किसी भी खेल प्रतियोगिता में हर्याना के खिलाड़ी सबसे ज्यादा पादक जीत कर देश को गौर्मान वित करते हैं केंद्रो प्रदेश सरकार लगातार खेलों को बढ़ावा दे रही है हर्याना में हो रही है हमें हर्याना का बींगे मनिश्टर होने के नाते सब का स्वागत करने का हमें स्वभाग्य मिला है और देश की एस्वी प्रदान मंतरी स्री नरें निर्मोदी जी ने भी जो 2036 में उलम्बिक होना है वो इंडिया उसकी मेजवानी करेगा ऐसा उन्होंने टैक किया है मुझे लगता है कि आने वाले समय पर हर्याना का बड़ा रॉल खेलों में होगा और यहां से जो खेल के मैदान से सूटर निकल के जाएंगे हर्याना हीने पुर्देश और दुनिया में नाम रोशन करेंगे इस अफसर पर विश्व विद्याले के वाइस चेर्मेन अमित भला वाइस चंसलर डॉक्टर प्रदीप कुमार ने बताया कि देश के एक हजार से अधिक विश्व विद्याले में से मानव रचना इंटरनेशनल उनिवर्सिटी को उद्गाटन समारों के लिए चुना जाना हमारे लिए गर्व की बात है उन्हें प्रतियोगिता में भाग लेने वाले सभी खिलाडियों को शुभकाम नाएं दी कि दोस्तों सथना एथलीट हैं बाकी ऑफिशिल्स हैं हमारे पास और तेईस कंट्रीज हैं इन्टर उनिवर्सिटी कॉंपिटिशन होता है जिसको एक इंटरनाशनल बौडी है फीसू को ट्राइब करती है तो और अलेडी उनिवर्सिटी एस्टी एस्टेशन की बहाफ पे देश की जिम्मारी लेते हैं तो वह बहुत बड़ी रिस्पोंसिबिलिटी होती है और मुझे लगता है कि जिस तदीके से नाशनल लाइफ एस्टेशन आप इंडिया, फीसू की टीम, स्पोर्स थालोटी आप इंडिया, मिनिस्ट्री आफ यूथ अफेर्स, सब लोग हमार इस शूटिंग रेंज है, उसमें सारी इवेंट्स कंसर स्टार्ट होगी, ये 23 कंट्री से आए हैं हमने NCR में जो प्रपेस ओतर होटल से वेलेबल हैं, ताज विवानता है, पार प्लाजा है, पाकी इंस्टिशन से और हमारे अपने उनिवस्टी के जो पॉस्टिल से उसमे रुकायोजन किया गया, इस मौके पर उनकी पत्नी का पनादास, नवनियुक्त सीजे आई जस्टिस संजीव खन्ना वर तमाम अपैक्स कोट के सदस्य मौजूद रहे, अपने संबोधन में सीजे आई चंदर चूड ने अपने चार दशक लंबे अदालती करियर से लेकर अ यसे उनकी माता ने उनका नाम धननजय रखा था, परन्तु धननजय नाम रखने से उनका अभी प्राय भौतिक संबता से नहीं, बल्कि ज्यान के भंधार से था, उनने जीवन में मिले अनुश्यासन का श्रे अपने पिता को दिया, अपने पिता से जुड़ा एक किस्सा भ तह्त कैड़ाँ के वादिद अ बल्ले है याम अजपा अच वूल म्यले है मुझे या मैं दिल से मुझे पता चला कि या फूल मेरे है थे अबblत से अ का को कि जो इस अथे श्यासे Moder Alexa i yes, iya method was the time when i must acknowledge all those who have played a very critical role in in my life and who more or who better, to begin with than my own mother. She told me when i was born and I was growing up, I was growing up that I opened yours द्धनेंजाए इस नाट में पुस्तक मेले का आयोजन किया गया इसका उद्गाटन कुरुक्षेतर विश्विद्याले के कुलपती प्रोफेसर सौमनाथ सचदेवा ने किया बच्चों में व्यपार और पुस्तकों के प्रतीरूची बढ़ाने के लिए आयोजित इस मेले में विद्यार्थियों ने स्वयम निर्मित उत्पाद और मॉडल प्रदर्शित किये इस अफसर पर कुलपती डॉक्टर सौमनाथ सचदेवा ने कहा कि किसी भी बड़े लक्ष को प्राप्त करने के लिए किताबों में रूची लेना बहुत जरूरी है नई शिक्षानीती का भ हमारे बच्चे व्यापार के तरीके भी समझें और स्वय ध्याय भी करें कि अगर लाइफ में कुछ बड़ा काम करना है तो इस तरह के मेले बच्चों के अंदर उनको प्रसाहिज करता है कि वह लोग विभिन विश्यों के बढ़कर ना के लिए अच्छा मुगाम भी बना वही मेले में हिस्सा ले रहे बच्चों ने बताया कि इस मेले की योजना और व्यवस्था विद्यार्थियों के द्वारा ही बनाई गई है इस मेले में उन्हें अपना हुनर दिखाने के साथ साथ बहुत कुछ सीखने को भी मिल रहा है मेले के समय पर हमने अपना समान खुद व्यापारियों से जाकर लिया उससे हमें सीखने को मिला कि हम कैसे लोगों से बाचीद कर सकते हैं और कैसे अपना समान कम से कम दामों में ले सकते हैं। उसी तरह हमने अपने बैनर वगेरा सब खुद प्रिंट कर आए। इससे हमें असल में ग्यान मिला कि एक्चुल में यह सब करना कितना मुश्किल हो सकता है। कॉमर्स के 11-12 के बच्चे अपनी रियल लाइफ बिजनस स्केल सीख सकते हैं। और उनका इंप्लेमेंटेशन और कैसे हमें आक्चुल में बिजनस चलाना है। यहां पर काफी इच्छी चीज़ हैं। यहां का पुछक मेले में भी काफी ज्यान वर्दुत चीज़े हैं, मतलब बुक्स हैं। और काफी इच्छी है। यमनगर में महर्शी वेद व्यास की करम स्थली बिलासपूर में तीर्थराज कपाल मोचन में 11-15 नवंबर तक प्रसिद धार्मिक व एतिहासिक अंतर राज्यक कपाल मोचन श्री आदी वद्री मेले का आवजन किया जाएगा। जिसमें 8-10 लाक शर्दालूं के आने की कुमार ने आवश्यक दिशा निर्देश दिये। उन्होंने कपाल मोचन सरोवर पर जाकर मेली की तैयारियों का जाइजा लेते हुए कहा कि सभी अधिकारी मेले के संबद में सभी प्रबंद 10 नवंबर तक पूर्ण करें और पूरी शर्दा से अपनी ड्यूटी को निभा कपाल मोचन मेले में आने वाले शर्दालों को अधिक से अधिक सोविदाय देने का प्रयास किया जाए और सफाई व्यवस्था दवाईयां पीने का पानी बिजली इत्यादी का प्रबंद भी 104 रूप से किया जाए मेलाओं के घाट हैं वहां कुछ परदादारी अच्छी नहीं थी और ताग जांक रहती थी तो वहां पॉमिनन्ट स्ट्रक्टर्टर्स बना दिये गए हैं जो ताग जांक का कोई स्कोपी ना बचे और सुरुक्षा व्यवस्था के दृष्टिकत सभी जो पहले इंत्जाम इस बार फालतू रहेंगे जो हमारी ओवर हेड मचान टाइप अब्जरवेशन पोस्ट भी रहेंगी नीचे नाके भी रहेंगे पुलीस पोस्ट भी रहेंगी बीट पे घष्ट भी रहेंगी और 11 से लेके 15 तक समापन तक डिप्लॉइमेंट 100 प्रसंट काइम रहेगा जो क करते हो एक आप जैसे साथियों की बदालत मुझे पिछे दफाई पता चला था कि कोई बोट बोट में छोटी बोटी लीकेज शायद कहीं थी तो इस बार हम ने यह भी सुनिश्चित किया है कि हैसा ना हो और नई बोट भी आ गई हैं रबर बोट से वहीं पुलिस अधीक शक राजीव देसवाल ने बताया कि मेले में सुरक्षा वेवस्था के लिए दो हजार से अधिक पुलिस कर्मियों की ड्यूटी लगाई गई है वह पुलिस प्रशासन ने सभी तैयारियां पूरी कर ली है उसके इलावा हमारे जो नाके हैं सेक्टर वाइज पुलिस डिस् पुलिस प्रशास हुआ कि पुलिस कम है उसको बढ़ा दिया गया और पुलिस जो है जितनी यहां लगेगी उसके इलावा भी हम इन्जाम रखेंगे प्रदेश के स्वास्तायवं परिवार कल्यान विभाग के अतिरिक्त मुख्य सच्चिव सुधीर जपाल ने अमबाला के नाराइंगर स्थित नागरिक अस्पताल का निरिक्षिन किया उन्होंने निर्देश दिये कि महाने देशाले से प्राप्त दवाईयों की उपला बदता सुनिश्चित करें और जो दवाईयां प्राप्त नहीं हो रही उनको अपने स्थर पर खरीद कर आपूर्ती करें अतिरिक्त मुखिसाचिव ने आयूश्मानी योजना की नोडल रिकारी को कारे में कोताही बरतने के कारण तुरंत प्रभाव से निलंबित किया है उन्होंने कहा कि मरीज का कोई भी बाहर की दवाई ना लिखी जाए उन्होंने आनलाइन साफ्ट्वेर को सुधारने के निर्देश भी दिये ताकि मरीज को जल्द इलाज की सुविदा मिल सके उन्होंने नागरिक अस्पताल में गाईनो विभाग के निरिक्शन के दौरान डिलिवरी आपरेशन वाली मशीन खराब पाए जाने पर सिविल सर्जन ने शिग्र मशीन उपलब्द करवाने के आदेश दिये उन्होंने पी डव्यूडी से कहा कि नागरिक अस्पताल की मौजूदा बिल्डिंग की रिपेर वाधुनिक सोचाले बनाने का एस्टीमेट शिग्र बनाकर मुख्याले को भेजा जाए राष्टवदी दुरौपदी मुर्बूने कल दिल्ली के विग्यान भवन में केंद्रिय सतरकता आयोग यानी सी बी सी द्वारा आयोजित सतरकता जागरुकता सपता समारों को सम्भोधित करते हुए बनास्टरपती ने ब्रष्टाचार पर लगाम लगाने के प्रयासों पर केंद्र सरकार की सरहना की है उन्होंने कहा कि सरकार ने ब्रष्टाचार पर लगाम लगाने के लिए कई सारे प्रयास किये हैं जिसमें हर सेक्टर में पारदर्शिता के लिए यी मार्केटिंग की श सब्सक्राइब एक प्रोबिटी फोटल संचालिद किया गया है वर्स 2018 में प्रिवेंशन अप्रॉप्शन आर्थ को संग्षोधित किया गया है पिछले इस दोस बर्सों में प्रिवेंशन अप्रॉप्शन अप्रॉप्शन आर्थ के तहट सरकार ने 12 बिलियन डॉलार से अधिक की संपतियां जब्त की है राष्टरपती ने सरकार दोरा बरस्टाचार पर जीरो टॉलरेंस की नीती अपनाने पर भी खुशी जताई है केंद्रिय सतरकता आयोग दोरा तैयार तीन पत्रिकाओं का भी लोकार बंड किया गया तीन पत्रिकाओं की पहली प्रतियां केंद्रिय सतरकता आयोग दोरा राष्टपती दौपती मुर्मू को भेंट की गई इन पत्रिकाओं के साथ साथ डाक विभाग दौरा सतरक्ता जागरुकता सप्ता 2024 पर एक विशेश कवर भी जारी किया गया गौर तलब है कि केंद्रिय सतरक्ता आयोग हर साल सरदार वरलब भाई पटेल की जैनती वाले सप्ता में सतरक्ता जागरुकता सप्ता मनाता है इस साल इसकी थीम सत्यनिष्ठा की संस्कृती से राष्ट की सम्रधी रखी गई है समाचारों में आज इतना ही नमस्कार